किस जानवर का जबड़ा सबसे ताकतवर
इसी तरह की और वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।
होगा? पर कभी सोचा है कि जब ये शिकारी जानवर अपने शिकार पर हमला करते हैं तो किसका झपट्टा सबसे ताकतवर होता होगा? मगरमच्छ, शेर, सांप या शार्क का? चलिए आज अंदाजा लगाते हैं कि किस जानवर का निवाला सबसे ताकतवर होता है। वेल आज की तारीख में दुनिया की सबसे बड़ी जीव है। इसकी कई नस्लें हैं। इनमें से बोहेड वेल का मुंह आज दुनिया में किसी भी जानवर में सबसे बड़ा माना जाता है, लेकिन वो अपने मुंह से किसी को काटती नहीं। किसी पर मुंह से झपट्टा मारकर उसे चबाने के लिए जानवर के पास बड़ा सा मुंह, फिर उसमें खतरनाक नुकीले दांत और ताकतवर पेशियां होनी चाहिए। तो पहली बात यह है कि हर वो जानवर जिसके दांत हैं वो शिकार को चबाता नहीं। जैसे कि घोंघे की जीभ जैसे रेडुला नाम के अंग पर हजारों दांत होते हैं, मगर इससे वो काटता नहीं। इन दांतों को वो खरोंचने के काम में लाता है। इसी तरह नीली वेल दुनिया की सबसे बड़ी जीव है, मगर इसके दांत नहीं होते। इसके मुकाबले स्पर्म वेल के दांत काफी तेज और बड़े होते हैं। लेकिन स्पर्म वेल की बाइट को भी सबसे ताकतवर नहीं कहा जा सकता क्योंकि इसके सिर्फ निचले जबड़े में दांत होते हैं। आमतौर पर स्पर्म वेल अपने शिकार को निगलती है, चबाती नहीं। Royal Belgian Institute of Natural Science के ओलिवियर लैम्बर्ट कहते हैं कि आज शिकार पर झपट्टा मारकर चबाने के मामले में सबसे आगे है किलर वेल। मगर किलर वेल असल में वेल नहीं, डॉल्फिन की एक नस्ल है। ये 31 फुट तक लंबी होती हैं। इनके 50 के करीब दांत होते हैं। इन दांतों से वो अपने शिकार को चीर फाड़ डालती हैं। ये वेल से लेकर सील तक को अपना शिकार बनाती हैं। लेकिन किलर वेल या ओर्का हमेशा झुंड में शिकार करती हैं। ऐसे में किसी एक जानवर का सबसे ताकतवर झपट्टा बताने की रेस में इन्हें भी नहीं गिना जा सकता। इनके मुकाबले ग्रेट व्हाइट शार्क की बाइट ज्यादा ताकतवर होती होगी, क्योंकि इनके 300 दांत होते हैं। ये सबसे खतरनाक शिकारी जानवर माने जाते हैं। मगर दिक्कत ये है कि इनके जबड़ों में हड्डियां नहीं होती, तो फिर कैसे माना जाए कि इनकी बाइट सबसे ताकतवर होती है? इसके लिए जानवरों के शिकार को काटने के वक्त लगाई गई ताकत को नापने की जरूरत है। ऑस्ट्रेलिया की न्यू इंग्लैंड यूनिवर्सिटी के स्टीफन रो ने कंप्यूटर की मदद से जानवरों के झपट्टा मारकर चबाने के वक्त लगाए गए जोर को नापा था। पता ये चला कि किसी भी शार्क के झपट्टा मारकर चबाने में ज्यादा से ज्यादा 18,216 न्यूटन की ताकत लगती है। न्यूटन वो पैमाना है जिससे किसी चीज पर लगा जोर नापा जाता है। इसको इस तरह से समझिए कि हमारे दांत जब बहुत ताकत लगाकर कोई चीज काटते हैं तो ये जोर ज्यादा से ज्यादा 1317 न्यूटन का होता है।
धरती पर नापी गई किसी भी सबसे ताकतवर बाइट में नंबर एक पर आते हैं मगरमच्छ। अमेरिका की फ्लोरिडा यूनिवर्सिटी के ग्रेगरी एरिक्सन ने मगरमच्छों की तेईस नस्लों के शिकार करते वक्त लगाई गई ताकत को नापा था। उनकी टीम ने पाया कि मगरमच्छ अपने शिकार को चबाते वक्त 16,414 न्यूटन तक का ज़ोर लगाते हैं। धरती पर यह सबसे ताकतवर बाइट है। इससे पहले चितकबरे लकड़बग्घे के झपट्टे को सबसे ताकतवर माना जाता था। वैसे मगरमच्छ की चबाने में लगाई गई ताकत शार्क से कम है, मगर शार्क की बाइट की ताकत को कंप्यूटर से अंदाजा गया था। वहीं मगरमच्छ के झपट्टे को तो वाकई में आजमाया गया। फिर जिन मगरमच्छों पर ग्रेगरी ने ये तजुर्बा किया था वो सबसे बड़े मगरमच्छ वाली नस्ल के नहीं थे। इससे ये कहा जा सकता है कि उनके चबाने की ताकत और भी ज़्यादा होगी। दक्षिण अमेरिका में पाई जाने वाली पिरहाना मछली की बाइट को भी काफ़ी पावरफुल माना जाता है, लेकिन आज जो पिरहाना मछलियाँ मिलती हैं वो बहुत छोटी होती हैं, जबकि आज से करीब 90 लाख साल पहले इसकी बड़ी बहनें उसी इलाके में रहा करती थीं। इन्हें मेगा पिरहाना कहा गया। ये तीन फुट तक लंबी होती थीं। माना जाता है कि इनके झपट्टे में 1240 से चार हज़ार सात सौ उनचास न्यूटन तक का जोर हुआ करता था। अब जब धरती से खत्म हो चुके जानवरों के ताकतवर झपट्टों की बात हो रही है तो इस रेस में कई और जानवर शामिल हो सकते हैं। करीब 25 लाख साल पहले पाई जाने वाली मेगालोडॉन नाम की शार्क आज की शार्क से तीन गुने से भी ज्यादा लंबी होती थी। जाहिर है इसकी बाइट भी काफी ताकतवर रही होगी। माना जाता है कि इसके झपट्टे में एक से दो लाख न्यूटन तक का जोर लगता होगा। इतनी ताकत लगने पर एक कार का कचूमर निकल सकता है। जिस वक्त ये मेगालोडॉन शार्क धरती पर रहती थी, उसी वक्त वेल की भी एक नस्ल धरती पर बसर करती थी। इसका नाम वैज्ञानिकों ने लिवियाटन मेलवर्ली रखा है। इसके कुछ कंकाल मिले हैं। इस वेल का जबड़ा ही करीब दस फुट का होता था। वहीं इस वेल के दांतों की लंबाई करीब चौदह इंच होती थी। इतने बड़े जबड़ों और इतने खतरनाक दांत से लैस ये वेल जब शिकार पर झपटती रही होगी तो अपने शिकार पर कितनी ताकत से हमला करती होगी, इसका सिर्फ अंदाजा लगाया जा सकता है।
इसी तरह की और वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Please subscribe our channel for more videos like this.